हेलो स्टूडेंट्स वेलकम बैक आज अपन देखेंगे स्टेंडर्ड 6 माराटिका 11 चैप्टर वीनुचा जल प्रवास तो अभी इस चैप्टर के जो लेका किया उनका नामा में नहीं पता पर उन्होंने इस चैप्टर में क्या लिखा है वो हमें अभी हम इस चैप्टर से पड़ेंगे एक होती नदी तीच्यात होते खूब खूब पानी तो एक नदी थी उसमें भहुत सारा पानी था निले निले थंडगार वस्वच्च इतके स्वच्च की वरुन पाहिले की तलाची वालू तीसाई ची मतलब निला निला पानी थंडा भहुत थंडा और ली दिखती थी गोल गोल गोटे दी साइचे आनु सुल-सुल पोहन आरे मासे ही मतलब उसमें गोटे भी दिखते थे और जो सुल-सुल पान आरे छोटे मतलब जो मासे ही मतलब जो फीशेज ही छोटी-छोटी फीशेज हो भी दिखते थी माशन चा समुहात राय ची मीनू मास चोटा चे चोटा बोटा योड़ी मतलब जो अपना एकदम हाथ का चोटा उंगली रहता है उतनी थी वो मीनू रूपेरी कल्यान ची इतर मासे तीचे खूब खूब लाड़ कराई चे जो बाकी मासे ते जो बाकी मचली थी उस नदी में वो सब उसका बहुत लाड़ करते ते मतलब उसको उसको बहुत ज्यादा प्यार करते ते तिलाक शण भर नजरे आड़ हो द्याईचे नाहित मतलब थोड़ी देर केली भी अपनी नजरों से दूर नहीं गरते ते मतलब उसको अमेशा आईचे देखते ही रहते ते वो किदर गूमना हो जाई इसलिए पन मीनुला नदी चा खोलगट भागत रहाई चा कंटाल आला होता पर जो मीनु थी अभी नदी खोलगट मतलब जो नदी क पानी रोज कुटे जाता मतलब उसकी मा उसकी जो आई है उसकी जो मा उसको पुछती थी कि रोज इतना जो नदी का पानी वो किदर जाता है आई महना इची मीनु पुड़े मोटा समुद्र आहे त्यात जाता तो उसकी मा बलती थी कि आगे बढ़ा एक समुद्र है समुद मां इसको आंसर करते हैं मीनू विचारी तो यह मालाम हाइद नाइब तो उसकी मा बोली मुझे पता नहीं अभी मीनू मदुन मदुन विचार कराई ची मतलब मीनू जो इना बीच-बीच मैसे बार बड़े से विचार कराई ची मतलब सोचती थी खरिच केवड़ा असेल बरा समुद्र मतलब यह जो C है वो कितना बड़ा रहेगा रियल में रोज एवड़े पानी त्याद जमते मनझे खूपच मोटा असनर आनि खूप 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 खोली मतलब रोज जो भी नदी का जो फ्लो सब जो पानी नदी से फ्लो होके वो रोज समुद्र में जाता है तो बहुत बड़ा ही रहेगा और बहुत ज्यादा डीप भी रहेगा असे केले तर समुद्र जबखून आलो आलो तर तो वोलती है हम क्यों ना ऐसे करें कि सीधा जाके समुद्र देख किया है आनन्द आने तीने तुनक कुन उडित्स मार ली मतलब वो बहुत खुशी से ऐसे पानी में उसने जम कर दिया तो ये पिचर में हम देख सकते कैसे वो नदी में इसे जा रही है नदी से इसको इग्नोर कर देजिए अब यह हम आगे देखते हैं एक दिवस मुसागदार पाउस पडू लागला मतलब एक दिन बहुत जोर की बारिश गिरने लग गई जमीनी वरुन पाने चे लोंडे वहला लागले मतलब जो जमीन पे जो पानी भर गया था उसका वो पानी ऐसे भेने लग जाता मतलब एक दम जमाओ के वो भेने लग जाता नदी चे पानी गडोले मतलब जो नदी का पानी था वो जो साफ था साफ से हूँ गंदा होया मासे बावरुन एक मेकानना शोदू लागले जो मासे थे वो एकदम ऐसे कंफ्यूज हो गये और एक दूसरे को ढूनने लग गये पन कोनी च कोनाला दिसेना मतलब पर कोई किसको दिख नहीं रहता पानी वेगाने वाहत होते जो पानी था नदी का वो एकदम ऐसे तेजी से बह रहता या गोंदलात मीनू वत मीनूची वा आईची चुका मुग जाली वा पाने वरवर मीनूची मीनू ही गिर्क्या घेत निगाली मतलब अभी पानी बहुत फोर से भैर आता तो इस में इस चक्कर में जो मीनू है और उसकी मा है वो दोना इसे अलग हो गए जाले वा पाने वरवर और जो पानी एकदम फोर से आ रहा था उसके साथ जो मीनू थी वो भी ऐसे चली गए पानी में बैते बैते खूब बेडती आशित पोहत होती मतलब भूद देर तक वो ऐसे ही तेर रहती मीनू ने मीनू ने हलुच तोंड उगड ले फिर मीनू अपना जो मूर रहता है वो एकदम धीरे से ओपन करती है थू थू सगड़े खारट पानी अभी वो समुद्र में आ गएती तो समुद्र का पानी कैसे खड़ ये सॉल्टी वाटर रहता है तो वह आया वो ऐसे बोलती है बंजे समुद्र समुद्रम मनतत्तो आला की बापरे क्योड़ा लाम परियंत पसर ला है तो बोलती है जो समुद्र है जिसको हम समुद्र कहते है वो आ गया कितना दूर तक ऐसा फेला हुआ है ऐसे वो बोलती है नजर सुद्धा पोचत नाई इतक्या लाम मतलब जहां पे हमारी नजर भी नी पहुचती है उतना दूर मतलब मीनू मीनू अपनी इससे बोलती है कि मेरी नजर भी नी पहुचती है और उतना दूर है वो चला थोड़ी शी चक्कर मारून परत जावे जाले मतलब बोलती है थोड़ी से ऐसे मैं समुद्र में गोंगे फिर से जाती हूँ मीनु हडू हडू पुड़े निगाली मतलब जो मीनु थी वो धीरे धीरे से आगे निगल गई पानेत एका बाजुला लाम परिंत खड़कांचा रांगा होते है अभी हाँ मतलब जैसे कोई पत्तर को ऐसे पानी लगता है बार बार उसको और सनलाइट भी मिलती है ठीक तक तो उसमें कैसे चोटे चोटे फ्लावर जा जाते तो वही नदी चाप पाने वर तरंग आये ची तशी मतलब जो नदी का पानी है उसमें कैसे वह तैरती तिता रंग मतलब ऐसे उपर पे फ्लोट करना मीनुला गम्मत वाटली मतलब मीनुको वह फन लगा ती हड़वड पुड़े निगाली मतलब वह धीरे धीरे आगे निकली लाल गुलावी अंजेरी फुले किती चान चान रंग होते तैंचे मतलब यह सब से फूल के कलर्ज है वह कितने चान चान मतलब कितने ब्यूटिफुल सुन्दर है वह रंग अभी आगे इतक्या तीछी एक विचित्र माशी टककर जाली मतलब अभी वह जैसे गोम रही थी वह समुद्र में तो उतने में उसकी टककर हो गई एक अजीब से मतलब एक अजीब सी फिश से उसकी टककर हो गई त्याचे टोल घोड़या सारके होते वह पोटाला पिश्वी होती मतलब जो माशी थी जो फिश थी उसका मूग ऐसे था घोड़य जैसा और उसकी जो पोट था जो मतलब पेट होता है उसको एक पिश्वी मतलब ऐसी थैली थी त्याच छोटी-छोटी पिल्ले बस लेली होती तो उसमें छोटी-छोटी पिल्ले मतलब जो ये अजीब सी माशी मतलब जो फिश थी उसके जो बच्चे थे वो थैली में थे ये मीनूला ख्षणबार हसू चाले मतलब जो मीनू थी उसको ये देखके ऐसे हसने को आगया कोन तुमी तीने वीचार ले तो जो मीनू है वो माशी जो फिश है उसको पूछती है तू कौन है कोन तुमी पंड तो पिवड़ा मासा काईट ना बोलता हड़ अड़ पूड़े गिला पर भी जबी इसने पूछा तू कौन है तो लेकिन वो जो मासा था वो कुछ बोला नहीं वो अपना धीरे धीरे आगे चला गया माशी नहीं आए अब यह जबी वह उसको जो मीनु रेती है वो उस जो माशी डेती है जो फिश रेती है उसको पूछण गर दिये तो आंसाजी ने देता आगे बढ़ जाता है तो उतने में एक उतने में तड़ा कड़ून, मतलब जो किनारा रहता है, उसमें से आवाज आया, त्याचा नाओ घोड मासा, समुद्र घोडा, तो जो अजीब सा जो वह बलती है, विचेतर माशी, जो जिसको बलती है, तो उसका नाम रहता है, घोड मासा, मतलब समुद्र घोडा, तो पराश ही एक मोटे कासव बसले होते मतलब जो किनारा था वहां पे एक बड़ा सा कासव मतलब कच्वा बैटा था नदित अस्ते त्या पेक्षा किती तरी मोटे मतलब जो नदी में रहते है वो बहुत बड़े रहते है मीनू लाटांच्या पाईर्या उत्रत जवल पोचली व मनाली कासव दादा तुम्ही इकड़े कदी आलात तो बोलती है अभी जो मीनू लेती है वो लाट जबी समुद्रा में वेव जाती है तो उसको यहां पे लाटांचा पाईर्या मतलब जो ऐसी बड़ी बड़ी वेव जाती है उसको पार करके वो जाती है उसके पास कासव के कासव दादा तुम्हें इकड़े कदी आला मतलब तुम यहां पर कब आए ऐसे तो जो घोड़ मासा जो समुद्र गोड़ा रहता है वो यह हमें इस पिछल में दिखाया गया है यह गोड़ मासा समुद्र गोड़ा यह कासव तो यह है अब यह आगे हम देखते हैं मीतर जब यह बोलती है तुम यहां पर काशव दाधा थो बोलत्य है तो जो काशव रहता है वह बोलता है मि ताहिते च्राएटो लातो ते मानाले नाही प्रोड़े मुली आमचा नदी तही एक छान कासव दादा आहेद वो बलती है नई हम लोग मैं जापे रहती हूँ जो नदी में मीनू रहती है उसमें भी एक छान मतलब एक सुन्दर ऐसा ब्यूटीफुल कासव रहता है मतलब कच्छवा रहता है ते वेगले मी समुद्रात रहतो वो बल पावलान वर संकट अभी उभी रहत आहेत मतलब हिदर तो कदम कदम पे संकट मतलब डिफिकल्टिज है बगितल सकीती वेचित्र विचित्र मासे फिरत्यात इकडुन तिकड़े मतलब जो कासव रहता है वो मीनू को बलता है तुने देखा नहीं क्या कितने वीचित्र विचित्र जो मासे मतलब जो विचित्र फीशेस वो घूमते रहते हैं इधर से उदर तो आठ होता तो आठ हाथ असलेला अश्ट भूज मासा मतलब आठ हाथ असलेला मतलब जो ओक्टोपस की बात करते हैं आपे तो कसा उल्टा चालतो है बगिदलस का तो बुलता है कि वो कै से उल्टा चल रहे तुने देखा क्या पाने चा छुड़ा भढ़त हडू हडू माग सरक्तो उसके पानी का पानी से वह धीरे दीरे पीछे जाता रहता है आप लिए आठ आता नी मासे थेड़े पकड़ून खातो मतलब उसके जो हाथ है आठ हाथ रहते उसके तो उसका पकड़ के खाता है पान्यत उतर नारी मासन मासन सुद्धा त्याला मासन सुद्धा त्याला घाबरत बरका घाबरत बरका तो वो बोलता है कि जो पानी में रहते वो भी उससे डरते है जो फीशेस पानी में रहते वो भी ऑक्टोबस से डरते है पन कासव दादा अभी शंक शिंपले पड़ले आहें मतलग वो बलती है जो नदी का किनारा रहता है उसमें शेल्ज रहते है वैसे ही जो समुद्र का किनारा है उसमें भी शेल्ज उदर भी शेल्ज ऐसे पड़े हुए है तो अभी आगे पन नदीतले शंक शिंपले आत काय असते इते या दोन शिंपलांचे पेटित एक कीडा बस लेला असतो बरका तो अभी वो बोलता है अभी कासा हो दाता बोलता है पन नदीतले शंक शिंपले आत काय असते इते दोन शिंपलांचे पेटित एक कीडा बस लेला असतो अभी वो बोलता है कि या पे जो रहता है शेल्ज रहते उसमें दो शेल्ज ऐसे जोड़के एक उसमें एक कीडा बैटा रहता है इसे वो बोलता है त्याला चालाइच अस्त असल की अपले अभी आगे हम देखे पाई फटी तून बाहर काडून तो हड़ु अड़ु चालतो तो अगर उसको चलने का रहे है तो अपने जो पैर है वो ऐसे दो गैप के बीच में से निकालके दीरे दीरे चलता है वो बोलता है कासा हो दादा ऐ एसे ओक्टोबस का भी हमें फोटो दिया गया है और ये ऐसे ये नीचे नीचे पड़े हुए इसे शेल्स है वो लेकिन ये पाणी के अंदर जो ये रहता है किनार अभापे भी ऐसे पड़े हुए रहते बहुत सारे अभी आगे या शिम्पल्यातुन चुकुन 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 एका दा वाडुचा कन गेला की तो त्याचा अंगाला तोचाईला लागतो मतलब अगर इस जो शेल्स रहते उसमें कभी एक वाडु मतलब जो सैन का अगर कन एक छोटा सा दाना चला गया अंदर तो जो अभी आगा देज़ी पात्र रस काड़ण त्यावर गुण डालतो थिर पर जब ही उसको चुबने लगता है तो जो वह अंदर शेल के अंदर जो एक कीडा रहता है वह अपने बॉडि में से रस निकालता है मतलब एक पतला सा कोई रस निकालता है और वह उस पे ऐसा तो हाँ अपला तसाच गुंडालत रातो पर फिर भी वो वैसे इसे प्रेड करना जारी रखता है मक्त्यातुन छांदार मोती तयार होतो और फिर जो एक मोती ऐसे वो तयार हो जाता है इते ताड़ा परियंत कदी-कदी मांस येतात मतलब जो समुद्र का किनार है वहाँ पे कभी-कभी कुछ इंसान जाते है शिम पले उचलून घेतात घेउन जातात मतलब जो शेल्ज रहते हैं वो उटा के लेके चले जाते है इतक्यात त्याच्या मदून एक प्राणी तिरका चालत गेला मतलब अभी जबी उनका जो कॉन्वर्जेशन चालू था उतने में वापे से एक प्राणी एक कोई एनिमल वापे से चल के गया तो आपले बड़बटित डोलें मीनु कडे पाहत होता मतलब वो अपने जो बड़ी-बड़ी आके बड़बटित मतलब बड़ी- अब जिनर्य चाले उस चाले और में गव्तक फच्ि म्तलब वो जो देखकर गये और वो काशव जो काशव था उसके पास आके खड़ी हो गई मुले शत्रू याचावर हला करू शकत नहीं मतलब उसकी वज़े से जो शत्रू जो शिकारी है वो इसके उपर अटेक नहीं कर सकता याला सहाथ तर कदी आट पाई ही अस्ताच मतलब जो खेकड़ है उसको कभी-कभी छे तो कभी-कभी आट पैर भी रहते हैं तरिपन बेट्याला सरण मात्र शरल चालता यतनाई मतलब जो खेकड़ा रहते है वो इसे जरा तिड़ा-तिड़ा सा चलता है उसको सीधा चलने होता नियां तोन्दार जवर दोन नांगन्या अस्तत मतलब जो डंक रहते हैं जिससे खेकड़ा डंक मारते हैं तो वो रहते हैं जो मुख के पास उसके दो ये रहते हैं नांगन्या जो जिससे वो डंक मारते हैं त्या मुले त्याचा सन रक्षन ही होता व त्याला बक्ष्य ही पकडता येत नहीं तो मतलब और उसके जुन ये रहता है नांगन्या उसके वाजे से उसका रक्षन भी होता है और उसको बक्ष्य ही पकडता येत मतलब उसको अपने लिए खाना भी पकड़ने हो जाता है अता तु माजा बरवर चल अपन खूब दूर वह खूब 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 खोल जाओ मतलब वह बोलता है अभी तु में सचल अपन बहुत दूर और बहुत डीब जाएंगे तिते खूब अंदार असेल वह बोलते है उदर बहुत अंदेरा रहेगा कारण इतक्या खोला और प्रकाश पोचत नहीं मतलब जो समुंद्र का एकड़म डीब रहता है समुंद्र में व हां वह बहुत बड़ी बड़ी ओसपे बहुत प्रचन दुम बहुत बड़े साइस के जो युदो ओ टरते हैं माशान चाह सजच कुछ अंगा उजयद बाहर बढ़ता हुरुत मतलब कुछ फीशेश है वंसे पत्ởेयर है कोईश्पीव यह शून जांब आसथ बाहर आती है है जो एजाड़ी शोदली होती मतलब जो रस्ते में उनलोगने ठीक ठीक आणी जाड़ी मतलब उन्होंने इसे रस्ते में जगे जगे पर जाड़ी रहती है जो नेट रहती है वो ढूंडा ती चुकवत त्याननी मीनुला नदीत आणुन सोडले मतलब वो देख देखके जो कासव दाधा रहते है वो उसको नदी में लाके छोड़ देता है जाब ये मीनु पहले ही रहती थी नदी चा गोड पाने चा स्परश मीनु चा अंगला जाला तो जब नदी में आई तो जो नदी का पानी रहता है वो मीठा रहता है तो उसका जो स्पारिश मतलब जो उसका टच था वो मीनू के बदन को हो गया तीछे तीने दो तीन चूड़ा भर लेया मतलब वो दो तीन बार ऐसे पानी के अंदर गई और फिर भार रही खारट तोंड स्वच्च दूतले गेले मतलब जबी वो समुद्र में ती दो जो खारट मतलब जो सॉल्टी वोटर था उसको उसने धो दिया कासव दाद अचला न माजा बरवर तीने आगरा केला जो कचवा था उसको जो छोड़ने आता है उसके घर पे उसको बलती है तुम मेरे साथ चलो ना आगरा मतलब उससे विन्ती की अभी आके नको मीनू जैसे तुला समुद्र आवलत नहीं तक माला नदी आवलत नहीं तो सर्टक्राइबिन उसको ऐसे कुछ देर के लिए सब बूरा लगा वाइट वाट ले मतलब बूरा लगना कासव दाधा नी तिला किती तरी गमती दाखावलिया होते हैं मतलब जो कच्छवा रहते हैं उसको भूत सारा फण कराया हैं एंजॉयमेंट कराई त्या कदी एकादा आईला सांगेल असे तिला जाले होते मतलब जो उसने चीजे उसको दिखाई थी कासव ने मीनु को वो मीनु अपनी मा को कभी ऐसी बताईगी ऐसे वो सोची और जो इस कभी जो चैप्टर की जो लेखी का है उनका नाम है विनाया साथे लाश में हमें जो लेखी का उनका नाम दिया है विनाया साथे तो यहाँ पर हमारा यह चैप्टर खतम हुआ तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करे चैनल को सब्सक्राइब करें कमेंट